Hello Friends, आज हम बात करने वाले हैं डेली लाइफ में यूज होने वाले कुछ ऐसे वर्ड्स जो बहुत ज़्यादा बोले जाते हैं, जैसे निकलो यहाँ से या भाड़ में जाओ। कभी-कभी कोई गुस्सा हो जाता है, किसी से बात नहीं करना चाहता है तो वो उसको भगाता है और गुस्से में बोलता है कि भाड़ में जाओ या फिर निकलो यहाँ से। तो इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं गेट लॉस्ट, भाग जाओ यहाँ से, दफ़ा हो जाओ, अदरवाइज आई स्लैप्ड यू, मतलब एक थप्पड़ मारेंगे अगर नहीं भागे तो। तो हम क्या बोलते हैं, गेट लॉस्ट। यानी कि जब हम किसी से गुस्सा होते हैं इंग्लिश में अगर बोलना है तो हम उसके लिए बोलेंगे गेट लॉस्ट, भाग जाओ यहाँ से। और दूसरा वर्ड है, वर्ड है, हाँ, दूसरा सेंटेंस है लेकिन क्यों। अगर हम कभी बोलना चाहते हैं कि लेकिन क्यों, जैसे कि कोई आ, मेरे यहाँ आना चाहता है और मैं उसको मना करता हूँ तो वो पूछ सकता है कि लेकिन क्यों, क्या बात है, क्या रीज़न है कि आप मना कर रहे हैं। तो उसको इंग्लिश में बोला जाता है कि बट वाई, बट वाई, लेकिन क्यों, लेकिन क्यों मैं वहाँ नहीं आ सकता हूँ। What is the reason that you are not calling me at your home. अच्छा चलिए अगला वर्ड्स है, अगला सेंटेंस है हरगिज़ नहीं। ये हम लोग डेली लाइफ में यूज़ करते हैं कि हरगिज़ नहीं, बिल्कुल नहीं। तो हरगिज़ नहीं के लिए बोलते हैं नो वे। हरगिज़ नहीं के लिए क्या बोलते हैं, नो वे। इसको याद कर लीजिए। अगर किसी को भगाना है तो गेट लॉस्ट बोल दो, <laughs> गेट लॉस्ट बोल दीजिए, या फिर कोई कहीं आपको कोई काम करने के लिए मना कर रहा है तो उसको बोलिए, बोलिए but why my dear friends, why. और आगे है अगर हरगिज़ नहीं आपको बोलना है, मतलब कि इंग्लिश में अगर उसको कहना है हरगिज़ नहीं को इंग्लिश में, तो आप बोल सकते हैं no way, no way, you don't have any other chance और any other way to do this. हरगिज़ नहीं, बिल्कुल नहीं। अब आगे है बिल्कुल नहीं। देखिए बोलते ही आ गया बिल्कुल नहीं। बिल्कुल नहीं अगर आपको बोलना है किसी काम के लिए, जैसे मम्मी ने अलमारी में मुरब्बा रखा हुआ है and you want to eat it because your mouth watered by watching, by seeing that अलमीरा। अगर मन कर रहा है लेकिन मम्मी को देखा, मम्मी ने कहा बिल्कुल नहीं, तो उस बिल्कुल नहीं को हम क्या इंग्लिश में बोलेंगे डियर स्टूडेंट्स, उसे हम बोलते हैं नॉट एट ऑल। क्या बोलते हैं, not at all, not at all. Mummy ने बोला नॉट एट ऑल, बिल्कुल नहीं, कतई नहीं खा सकती हो मुरब्बा, खा सकते हो मुरब्बा। ओके नेक्स्ट वर्ड, पोछा लगाओ। पोछा लगाने का काम तो हमारा, मतलब जो लोग लगाते हैं, अगर उनको बोलना है कि पोछा लगाओ, फर्श का पोछा लगाओ, तो उसके लिए क्या करेंगे इंग्लिश में, क्या बोलेंगे, मॉप अप।
यानी कि अगर ये बोलना है कि हम पोछा लगा रहे हैं, I am mopping up, मतलब मॉपिंग अप, पोछा लगा चुके हो, मॉप्ड अप। तो इस तरीके से हम अलग-अलग टाइप से यूज़ कर सकते हैं कि पोछा अगर लगा रहे हैं तो मॉपिंग अप बोल सकते हैं, अगर लगा चुके हैं तो मॉप्ड अप बोल सकते हैं। यहाँ ई डी लगा देंगे, M O P double M O double P E D, mopped up हो जाएगा, मतलब आपने पोछा लगा दिया। पोछा लगाओ बोलना है तो मॉपिंग, पोछा लगाओ तो मॉप अप, पोछा लगा रहे हैं मॉपिंग अप, लगा चुके हैं मॉप्ड अप। नेक्स्ट है अलार्म लगा दो, सेट द अलार्म। बहुत जनरल वर्ड्स हैं लेकिन अक्सर हम हिंदी में ही बोल देते हैं क्योंकि हमके लग, हमको लगता है कि इंग्लिश बहुत इजी वर्ड्स, इंग्लिश बहुत डिफ़िकल्ट हो जाएगा या अंग्रेजी कैसे बोलें, the language of foreigner, we are unable to speak. This concept, this thought always occurs in my mind, in our mind that we are unable to speak in English. Nothing dear, ऐसा कुछ नहीं है। चलो अगर अलार्म लगा दो बोलना है तो उसके लिए क्या बोलेंगे, set the alarm, set the alarm. Next word नहीं है तो थैंक यू सो मच। अब आपको गुस्सा लगे, किसी को बोलना हो कि भाड़ में जाओ तो get lost, otherwise I slapped you, माने तमाचा खींच के मारेंगे। दूसरा है लेकिन क्यों के लिए बट वाई बोलो। थोड़ा थोड़ा इंग्लिश बोलने से इंग्लिश आ जाती है, इसलिए थोड़ा सा जहाँ लेकिन क्यों बोलना है वहाँ बट वाई बोल दीजिए। जहाँ किसी को बोलना है निकलो यहाँ से, निकलो यहाँ से, बोल दो गेट लॉस्ट। आगे बोलना है हरगिज़ नहीं तो नो वे, नो वे बोल सकते हैं। बिल्कुल नहीं के लिए नॉट एट ऑल बोल सकते हैं। और पोछा लगाओ को क्या बताया था मैंने, mop up, mopping up, mopped up. अच्छा उसके आगे क्या है, अलार्म लगा दो। अलार्म लगा दो मतलब set the alarm. Okay, so thank you so much dear students, और उन लोगों के लिए बहुत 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 धन्यवाद जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है।